दोस्तों जब भी कभी हमें लैप्टॉप लेना होता है तो नॉर्मल हम इस तरीकी के वीडियो ज़रूर देखते हैं कि बेस्ट लैप्टॉप अंडर 40,000, 30,000, 25,000 जो भी हमारे रेंज होती है उसके साब से हम जो है वीडियो ज़रूर देखते हैं लेकिन कई वारे ऐसा होता है कि वो वीडियो देखने के बाद भी हमारे जो doubt हैं वो clear नहीं होते हैं क्योंकि वो 4-5 जो laptop बतायते हैं उस video के अंदर हमें थोड़ा सा doubt ये रहता है कि हमारे लिए कौन सा laptop जो हग बैस्ट होने वाला है तो इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा laptop आपके लिए best हो सकता है मैंने इस वीडियो को तीन categories में बाटा है एक तो students के लिए या daily use के लिए तो students होते हैं उनका क्या use होता है उसके हिसाब से मैंने laptop जो है अलग कर लिए है या daily use जो लोग करते हैं जो जातर internet पे use करते हैं या फिर normal applications का use करते हैं तो उसको मैंने अलग कर दिया है दूसरी मैंने category बनाए है कि जो business जो professionals होते हैं इनको presentations देनी होती है शे market का काम होता है या फिर कुछ ऐसी activities होती है कि काफी sensitive उसके अंदर हो जाता है कि business is like कि data important है काफी उनका और काफी हद तक जो safe और secure होना चाहिए उनका laptop और तीसरी जो category है वो है specialization की तरफ, specialization की अगर मैं बात करने हो तो को मान लीजी आप photoshop इस्तमाल करते हैं फिर editing के लिए लेना चाहते हैं, gaming के लिए laptop लेना चाहते हैं, autocad आप इस्तमाल कर रहे हैं, तो ये specialization की तरफ description में दे दूँगा, या फिर उपर i button में भी आपको दे देता हूँ, तो आपका budget अगर इससे अलग है, तो आप वो वीडियो भी जाके देख सकते हैं मेरा नाम है संदीब दोस्तों, और चानल का नाम है Tech Wani, बिना वक्त गवाई वीडियो को फटा-फट स्टार्ट करते हैं, और मैं आपको detail में हर एक laptop की specification screen पर दिखा दता हूँ, ताकि मैं बोलता भी रहा हूँ, तो आप साथ में उसको read भी कर सकें, और आपके लिए काफी easy रहे, तो दोस्तों पहले अगर laptop की बात करना हूँ तो वो है Lenovo का IdeaPad 330 और ये Intel के Core i5 processor की 8th generation के उपर चलता है काफी अच्छी speed इसकंदर आपको मिलने वाली है साथ ही आपको 8GB के RAM का support इसकंदर आपको देखने को मिल जाएगा, जिसको आप 12GB, 16GB या 32GB तक बढ़ा सकते हैं, तो काफी अच्छी upgrade आपको देखने को मिलती है latest आपको processor देखने को मिलता है 8th generation का, 1TB की आपको hard drive इसकंदर देखने को मिल जाएगी, तो काफी अच्छा space आपको इस laptop के अंदर मिल जाता है दोस्तों इस laptop के अंदर आपको 15.6 inch की full HD screen देखने को मिलने वाली है, साथ में जिसमें anti glare coating आपको देखने को मिल जाएगी तो आपकी आँखों पर जो है वो असर नहीं पड़ेगा अगर आप जादा देर तक भी किसे laptop को इस्तमाल करते हैं, अगर weight की बात करूं तो तकरीबन 2 kg का इसका weight होने वाला है और 5.5 घंटे का आपको battery backup इसके देखने को मिल जाता है 1 year का आपको इसके दर आपको warranty मिलने वाली है और Lenovo की warranty के अंदर क्या है, कि आपके घर पे आके भी service आपके मिल जाती है, साथी service center पे आपको मिली जाती है brand काफी अच्छा है, तो after warranty भी मतले बाकी LAN, Wi-Fi, Bluetooth, webcam वगरा तो आपको मिलने ही वाला है दोस्तों ये laptop जो है आपको 39,300 रुपीज का मिल जाएगा link में नीचे description में देता हूँ, आप जाके पूरी detail उसकी देख सकते हैं अगर मैं इस laptop की बात करूँ तो इस students के लिए भी काफी अच्छा है daily users के जो लोग करते हैं उनके लिए भी काफी अच्छा है और professionals के लिए भी काफी अच्छा है जो की word, excel, powerpoint यूज करते हैं, internet यूज करते हैं, साथ में presentations उनको बनानी होती है speed काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी, अगर आप stock market का का काम करते हैं, तो definitely वहाँ पर भी आपको lag देखने को नहीं मिलेगा तो काफी अच्छा brand है, safe आपको ये laptop देखने को मिलेगा, अच्छी आपको service भी देखने को मिलेगी तो अगर आपका budget 40,000 के आसपास है, और आप student है या daily use करते हैं, आप professional है, तो आप इस laptop के लिए जा सकते हैं speed में या काम में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी, और हम move on करते हैं अपने next laptop की तरफ दोस्तो अगला laptop भी Lenovo का ही है, Lenovo IdeaPad 320E और यह आपको 39,900 रुपीज का मिल जाएगा, जिसके आपको core i5 का processor ही देखने को मिलता है 4GB की सिंदर आपको RAM देखने को मिलेगी और 1TB की hard drive जो इक बहुत अच्छी बात है कि सिंदर आपको 2GB का Nvidia graphic card देखने को मिलता है RAM आप 8GB, 12GB आप 16GB तक अराम से बढ़ा सकते हैं तो अगर आप gaming का शौक रखते हैं या फिर आप editing का शौक रखते हैं तो यह laptop आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है 15.6 है इसकी आपको HD screen देखने को मिल जाएगी और HD webcam आपको देखने को मिल जाएगी साथ ही आपको 5 घंटे से भी जादा का battery backup देखने को मिलता है DVD, Read, Write दोनों यह laptop करता है और इसे अंदर आपको बाकि सारे ports देखने को मिल जाएगी से Bluetooth, Card Reader, Wi-Fi, LAN, Modem वगरा तो अपने आप में एक complete laptop है और अगर आप gaming में बिलीव करते हैं अगर आपको एक ऐसा laptop चाहिए जो आपका एक अच्छे खासी gaming भी आपको करके दे दे जाएगा 40,000 की range से नीचे में अगर आप इसमें लगबग सभी काम कर पाएंगे surfing वगरा, internet की, gaming वगरा और editing वगरा तो ये laptop के लिए आप जा सकते हैं इसका link भी मैं नीचे description में दे जता हूँ और हम बात करते हैं अभी तीसरे laptop के बारे में दोस्तो तीसरा जो laptop है वो Dell Inspiron का 15 है ये 15 series होती है exactly model जो है वो मैं नीचे description में दे दूँगा तो आप click करके redirect हो जाएंगे उस website पर जहां पर भी ये मिलता है ये laptop भी आपको 39,000 की range में देखने हो मिल जाएगा जो की core i5 processor में 7th generation में देखने हो मिलता है और अच्छी बात है कि इसकी speed जो है वो 3.2 GHz सथ जाती है जो की काफी अच्छी speed आपको देखने हो मिल जाएगी 1TB की सिंदर आपको hard drive देखने हो मिलती है जो की काफी अच्छा space है 4GB की आपको RAM देखने हो मिलेगी जो again मैं आपको बोलता हूँ 8GB, 12GB अपने हिसाब से आप उसको upgrade भी कर सकते हैं और 15.6 inch की आपको HD screen देखने हो मिलने वाली है दोस्तों इसके अंदर भी आपको 2GB का AMD का Radeon M340 का graphic card देखने हो मिलता है जो काफी अच्छी performance आपको देदेगा weight इसका लगबग 2kg, मतलब की 2kg 300g के आसपास होने वाला है तो ठीक ठाक सा weight है इसका क्योंकि इसमें configuration काफी high है AMD का आपको graphic card देखने हो मिलता है तो ये laptop भी कुछ ऐसा है कि आप gaming और rating दोनों कर सकते हैं साथ में जो normal काह में हो तो इसके अंदर हो ही सकते हैं 39,000 रुपीज की range के अंदर आपको मिल जाएगा और अगर आप live streaming करना चाहते हैं gaming वगरा की तो भी इसके अंदर possible है अच्छा webcam इसके अंदर लगा हुआ है तो आप इस laptop के लिए भी जा सकते हैं और अब आप move on करते हैं अपने next laptop की तरफ तो दोस्तो अगर आप एक college going student है और काफी लंबे टाइम तक के लिए के laptop चाहते हैं जो की solid brand का हो तो HP 15 series का ये laptop है B5669TU 38,000 रुपे की range के तर आपको देखने को मिल जाता है काफी अच्छी सेल चलती रहती है फिलाल करेंट लिए 38,000 की range में है लेकि नॉर्मली आपको जब सेल चल रही होती है तो 36 की आसपास पर भी देखने को मिल जाता है इसके अंदर आपको 7th generation का core i5 processor देखने को मिल जाएगा जो की 2.5 gigahertz की frequency पर चलता है 3MB की L2 cache memory इसके अंदर देखने को मिल जाएगी दोस्तो इसके अंदर आपको Intel का HD 620 ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा यह एक integrated graphics है तो इसको आप उस तरीकी से मत देखीगा जैसे 2GB ग्राफिक कार्ड या dedicated जो ग्राफिक कार्ड होते हैं उतनी अच्छी performance आपको देखने को नहीं मिलती है 15.6 है इसकी full HD screen आपको देखने को मिल जाएग जिसके अंदर anti-clear coating आपको मिल जाती है तो आखो पे इतना जोर नहीं पड़ता है तो अगर आपका daily use है आप student है housewife है या फिर आप normally laptop पे जादा Netflix या Amazon Prime वगरा देखना पसंद करते हैं तो इस laptop के लिए जा सकते हैं HP का brand जो है वो काफी trustful brand है आप इस पर trust कर सकते हैं और long term के लिए चलने के लिए laptop जाने जाते हैं एक सालों साली laptop चलते हैं तो इस laptop के लिए अगर जा सकते हैं अगर आप एक लंबे time के लिए सोचते हैं कि अभी college में admission ले रहा हूं हो third year तक भी अराम से चले तो definitely HP के brand पर भरोशा कर सकते हैं मैंने पिछले कई सालों तक laptop जो है use करें काफी सारे laptop यूज़ करें जिन मैंने trustful देखा कि HP का laptop और Dell का laptop definitely brand काफी strong brand है तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने ध्यान रखा है कि वो brand में आपके साथ share करूँ जो कि brand काफी solid है तो आपने देखा होगा मैंने Dell, HP या Lenovo के laptop लिये हैं हलाग कि बहुत सारे brand और भी available होते हैं हलाग कि मैं यह नहीं कहुँगा कि उनमें से कुछ brand solid नहीं हैं लेकिन इन brands के आप service पे, parts पे या guarantee पे बिल्कुल भरोसा कर सकते हैं आपको definitely अच्छा मिलने वाला है उमीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और कुछ चीज़ें आपके साथ share करना चाहता हूँ वीडियो खतम करने से पहले पहली चीज़ तो यह कि अगर आप एक laptop खरीदना चाहते हैं तो कोशिश कीज़ेगा जो Chromebook वगरा होती है उस पे ना जाए क्योंकि वो उनके लिए अच्छा है जो घर पे सिरफ YouTube और Netflix देखना चाहते हैं अगर आपको professional काम करने तो आपको एक proper laptop ही लेना पड़ेगा दूसरी बात यह है कि अगर आपका budget जो है वो उपर जाता है 40,000 रुपे से भी उपर जाता है तो editing के अंदर Macbook काफी अच्छा आपको एक option देखने को मिलेगा हाला कि gaming आप Macbook में इतना अच्छे expect नहीं कर सकते हैं वहाँ पर आपको editing का काम काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा तो budget अगर आपका उपर जा रहा है तो आप Macbook के लिए जा सकते हैं बाकि Windows के laptop की बात करें या Dell, HP, Lenovo की बात करें तो उसके नहीं जो 40,000 में best laptop हो सकता है मैं आपको suggest कर दिये हैं उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंदा आगा यार अगर आप मेहनत मेरी पसंदा आ रहे तो like ज़रू करना वीडियो को और subscribe करोगे तो मुझे काफी अच्छा लगेगा इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चानल को subscribe जरू कीजिएगा मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी की next वीडियो के अंदर